अपने वनवास के अंतिम वर्षों में श्री राम, लक्ष्मण और सीता दंडक वन में गोदावरी नदी के किनारे पर पंचवटी स्थान पर अपने रहने के लिए कुटिया बनाते हैं और वहीं पर अपने वनवास का बाकी समय बिताते हैं। एक बार जब श्री राम अपने आंगन में बैठे ध्यान कर रहे थे, तब शूर्पणखा नामक राक्षसी वहाँ पर आ जाती है। शूर्पणखा वास्तव में लंकापति रावण की बहन थी। शूर्पणखा ध्यान में बैठे श्री राम के सुंदर स्वरूप को देखकर उन पर मोहित हो जाती है। वो एक सुंदर रूपवती नारी का रूप धारण करके श्री राम के पास पहुंचकर उनसे विवाह का प्रस्ताव रखती है। तब श्री राम बड़े ही विनम्र भाव से उसके प्रस्ताव को अस्वीकार कर देते हैं और कहते हैं कि वह अपनी पत्नी सीता को आजीवन एक विवाह में रहने का वचन दे चुके हैं। उस समय लक्ष्मण जी वन में लकड़ियाँ एकत्रित करने के लिए गए हुए थे और वो भी आ जाते हैं, जिन्हें देखकर शूर्पणखा एक बार उन पर भी मोहित हो जाती है। शूर्पणखा ने अपने साथ विवाह का वही प्रस्ताव लक्ष्मण जी के समक्ष भी रखा। तब लक्ष्मण जी उनको बोलते हैं कि उनके बड़े भाई श्री राम के होते हुए वो उनके योग्य नहीं है। जब श्री राम और लक्ष्मण दोनों शूर्पणखा के विवाह प्रस्ताव को इनकार कर देते हैं तो शूर्पणखा को क्रोध आ जाता है और तभी देवी सीता भी कुटिया के अंदर से बाहर निकल आती है। सीता को देखकर शूर्पणखा श्री राम को कहती है, तुम इस औरत के कारण ही मुझे नकार रहे हो, इसलिए मैं तुम्हारी पत्नी को ही खा जाती हूँ। ये कहकर क्रोध में शूर्पणखा माता सीता की तरफ पड़ती है। तभी श्री राम लक्ष्मण को आज्ञा देते हैं और लक्ष्मण जी अपनी तलवार निकालकर शूर्पणखा की नाक पर वार करते हैं। लक्ष्मण जी के तलवार के वार से शूर्पणखा की नाक कट जाती है और वो रोते हुए वहाँ से चली जाती है। अपनी कटी हुई नाक को लेकर शूर्पणखा अपने भाई और दंडक वन के उस समय के असुर राजा खर के पास पहुंचती है। अपने भाई खर और दूषण के पास पहुंचकर शूर्पणखा न्याय की दुहाई देते हुए रोने लगती है। अपनी बहन को रोता हुआ देखकर राजा खर पूछते हैं कि उसकी ये दशा किसने की है। तब शूर्पणखा रोते हुए खर को बताती है कि श्री राम और लक्ष्मण नाम के दो युवक गोदावरी नदी के किनारे अपनी कुटिया बनाकर वहां पर रहने आए हैं। उन्होंने मुझे अकेली पाकर मेरा अपमान करने की कोशिश की, इसलिए आप वहां जाकर उन दोनों से मेरे अपमान का बदला लीजिए। उनके साथ एक सुंदर नारी भी है जो कि राम की पत्नी है। अपने बहन के अपमान का बदला लेने के लिए खर और दूषण अपने चौदह राक्षसों को एक साथ भेज देते हैं और कहते हैं कि जाओ और पंचवटी में बनी हुई कुटिया का तिनका तिनका बिखेर डालो और उजाड़ दो। असुर खर अपने चौदह सैनिकों के साथ पंचवटी की तरफ जाते हैं। वहाँ श्री राम पहले से ही उनका इंतजार कर रहे थे, क्योंकि उन्हें अंदाज़ा था कि शूर्पणखा अपने अपमान का बदला लेने के लिए किसी न किसी को भेजेगी ही।
चौदह असुर एक कतार में उनके सामने आकर बोले कि दंडकवन के राजा खर ने आदेश दिया है कि तुम दोनों भाई हमारे राजा की शरण में खुद को समर्पित कर दो और तुम्हारे साथ जो सुंदर औरत है उसे हमारे राजा की सेवा में उपस्थित करो। उनकी ये बातें सुनकर श्री राम ने अपने धनुष पर एक बाण साध कर उनकी तरफ छोड़ा और एक ही बाण से उन सभी असुरों का धड़ सर से अलग हो गया, जिसे देखकर शूर्पणखा चौंक गई और फिर अपने भाई खरदूषण के दरबार में आ पहुंची और बोली, रक्षा कीजिए भैया, रक्षा कीजिए, आपके भेजे हुए चौदह असुरों को उस राम ने अपने एक ही बाण से मार डाला। ये सुनकर खरदूषण समझ जाते हैं कि श्री राम लक्ष्मण कोई साधारण मानव नहीं है और वो अपनी सेना लेकर खुद ही श्री राम लक्ष्मण से युद्ध करने के लिए चल पड़ते हैं। पंचवटी पहुंचने के बाद खरदूषण श्री राम लक्ष्मण को ललकारते हैं। कुछ समय तक युद्ध होने के पश्चात ऋषि अगस्त मुनि प्रकट होते हैं और श्री राम को बोलते हैं कि खरदूषण परम मायावी राक्षस है, इसलिए आप अपने दिव्यास्त्रों में से मनमोहिनी अस्त्र का उपयोग कीजिए। तब श्री राम मनमोहिनी अस्त्र खरदूषण की ओर चला देते हैं, जिसके प्रभाव से खरदूषण की सेना मोहित होकर आपस में ही लड़कर नष्ट हो जाती है और आखिर में श्री राम अपने दिव्यास्त्र के द्वारा दंडकवन के राजा खर का वध कर देते हैं। जय श्री राम।